नमस्ते बच्चों, आज का हमारा जो पाठ है वो क्रांतिकारी भगत सिंह पर आधारित है। भगत सिंह के अंतिम दिनों की जीवनी झांकी प्रस्तुत कर रहा है ये पाठ। उनको मिली फांसी की सजा सुनते ही पूरा देश स्तब्ध रह गया था, हैरान रह गया था। सभी उनकी प्राण रक्षा के लिए चिंतित और प्रयत्नशील हो गए थे। भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव मर्सी अपील पर हस्ताक्षर कर दें, ये सभी चाहते थे, लेकिन यह असंभव था। मेहता जी की मर्सी अपील से पूर्व वायसराय को जो पत्र इन्होंने लिखा था उसका अनुवाद यहाँ पर दिया गया है। भगत सिंह का वह पत्र स्वर्णाक्षरों में अंकित करने योग्य है। उन्होंने फांसी के बजाय गोली से उड़ाए जाने का प्रस्ताव किया था। इस संस्मरण में भगत सिंह के जीवन का अंतिम ओज दीप्त स्वरूप वर्णित किया गया है। मतलब बच्चों, जब भगत सिंह को फांसी दी गई तो लोग चाहते थे कि भगत सिंह एक अपील कर दें ब्रिटिश गवर्नमेंट के आगे, जिससे उनको फांसी न दे करके आजीवन कारावास की सजा में रखा जाए। मतलब दया की अपील, मर्सी अपील मतलब दया की अपील। लेकिन हमारे ये तीनों जो योद्धा थे, जो तीनों शहीद थे, वो कभी भी अंग्रेजों के आगे न तो सिर झुकाना चाहते थे, न ही घुटने टेकना चाहते थे। तो उनके अंतिम दिनों का वर्णन हमें इस पाठ में बताया गया है। आइए पढ़ते हैं। 21 मार्च 1931 की सुबह लाहौर के एक प्रमुख वकील को दिल्ली से आसफ अली का टेलीफोन आया। वे सज्जन भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव आदि क्रांतिकारी कैदियों के लिए निश्चित कानूनी सुरक्षा समिति के अध्यक्ष थे। उन्होंने राष्ट्रीय नेताओं की एक बैठक बुलाई और बताया कि महात्मा गांधी ने हाल ही में लॉर्ड इरविन से जो यह अपील की है कि भगत सिंह और उनके साथियों की फांसी की सज़ा रद्द कर दें, उस पर वायसराय सहानुभूतिपूर्वक विचार कर रहे हैं। मतलब उस टेलीफोन में ये बताया जा रहा है कि महात्मा गांधी ने भी इस सज़ा को कम करने का अंग्रेज़ों के आगे प्रस्ताव रखा है। तो उस जो अपील है, जो दया की जो उन्होंने प्रार्थना पत्र लिखा है, उस पर विचार किया जा रहा है। आसफ अली साहब का कहना है कि इस समय यदि भगत सिंह और उसके साथी भी शीघ्र ही एक पत्र मर्सी अपील वायसराय के पास भेज दें तो उनकी प्राण रक्षा निसंदेह हो जाएगी। मतलब कि अगर महात्मा गांधी ने तो ये प्रार्थना पत्र रखा ही है उनके आगे, पर अगर ये तीनों क्रांतिकारी भी अपनी तरफ से एक प्रार्थना पत्र मर्सी अपील उनके सामने रख दें तो निसंदेह, मतलब बिना किसी संदेह के उनकी ये जो दया की याचिका है, ये प्रस्ताव स्वीकार कर लिया जाएगा। यहाँ तक तो सभी सहमत थे, पर सवाल ये था कि सिर पर कफन बांधकर फांसी के तख्ते का इंतजार कर रहे इन बहादुर को मर्सी अपील करने की बात कहने तक का साहस किसमें है। वे लोग मानेंगे या नहीं, ये तो बहुत दूर की बात है। अब क्योंकि ये तीनों क्रांतिकारी जो थे बहुत माने हुए थे, अंग्रेजों के सामने कभी भी सिर झुकाना नहीं चाहते थे। तो इन लोगों के सामने ये बात कौन रखे कि तुम ये मर्सी अपील की याचिका दायर कर दो। किसी ने सुझाया कि यह काम प्राणनाथ मेहता को सौंपा जाए। प्राणनाथ भगत सिंह के बचपन के साथियों में से एक थे। उन्होंने भगत सिंह के लिए कानूनी दौड़ धूप करने की इच्छा से गवर्नमेंट कॉलेज के एमए की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी थी। वे एलएलबी की परीक्षा पास कर चुके थे। प्रीवी काउंसिल को भेजी जाने वाली अपील पर भी भगत सिंह और उनके कुछ साथियों ने प्राणनाथ मेहता के कहने पर ही हस्ताक्षर किए थे। अब एक व्यक्ति था जो वहां जा सकता था, वो था प्राणनाथ मेहता। कुछ झिझक के साथ प्राणनाथ मेहता ने यह उत्तरदायित्व स्वीकार कर लिया और पंजाब सरकार से आज्ञा लेकर वे भगत सिंह और उनके साथियों से मिलने जेल गए थे। अब आगे क्या हुआ बच्चों? पिछले सात आठ घंटे से प्राणनाथ मेहता यही सोचते रहे कि वे किस तरह से इस प्रस्ताव को नरपुंगवों के सम्मुख रखेंगे। पर जब वे उनके सम्मुख पहुंचे तो उनके चेहरे की घबराहट छिपाए नहीं छिप रही थी। बच्चों, वो सोचते रहे कि इन महामानव, मतलब ये जो मनुष्यों में जो आगे हैं, मनुष्यों में जो श्रेष्ठ हैं, तीनों बहादुर, इनके सामने मैं ये बात कैसे रखूं? जब वो उसके सामने पहुंचे तीनों के, तो उनके चेहरे की घबराहट साफ दिखाई दे रही थी। भगत सिंह ने कोई मजाक कर उन्हें संभलने का अवसर दिया। बातचीत गांधी जी के प्रयत्नों के संबंधों में चली। प्राणनाथ ने कहा कि गांधी जी के प्रयत्न सफल भी हो सकते हैं यदि उन्हें आप लोगों का कुछ सहयोग प्राप्त हो जाए। अब प्राणनाथ ने यह बात सीधे सीधे वहां रख दी। राजगुरु ने गंभीर होकर पूछा, हम लोगों का कैसा सहयोग? प्राणनाथ ने कहा, इतने सीरियस न बनो राजगुरु, तुम्हारा यह रूप देखकर मुझे डर लगता है। मतलब अब वो बात तो शुरू हो चुकी है, पर अभी भी वो हिम्मत नहीं कर पा रहे कि वो कैसे उनके सामने ये बात कहें। वातावरण फिर हल्का हो गया। प्राणनाथ ने कहा, दोस्तों तुम इस बात को तो मानते हो कि हिंदुस्तान की आज़ादी बहुत दूर नहीं। भगत सिंह ने कहा, जरूर, यही विश्वास तो हमारी प्रेरक शक्ति बना हुआ है। तो फिर आज़ाद भारत को तुम लोगों की ज़रूरत सबसे अधिक होगी। नए भारत का निर्माण तुम लोगों से अधिक अच्छा कौन कर सकेगा? मतलब वो उसे अपनी बातों में बांधना चाह रहे हैं कि अगर तुम जिंदा रहोगे तभी भारत की आज़ादी जो है और प्रगति कर पाएगी, नए भारत का निर्माण भी तुम जैसे लोगों से होगा। वो अपनी बात को घुमा फिरा कर ला रहा है। सुखदेव ने कहा, प्राणनाथ, हम लोग तो भारत की आज़ादी की नींव के पत्थर हैं। मतलब ऐसे पत्थर जो नींव में दब दबा दिए जाते हैं। मतलब हम तो मृत्यु को प्राप्त होने जा रहे हैं, हमारी तो मृत्यु निश्चित है। ऊपर की इमारत तो बाद में लोग बनाएंगे, उसकी चिंता करना हमारा काम नहीं है। भगत सिंह ने मुस्कुराकर कहा, यार वकीलों वाली बातें छोड़ दो, सीधे तौर से बता कि तू क्या कहना चाहता है। यही कि तुम्हारा जीवन कौम की थाती है और कौम चाहती है कि तुम गांधी जी के हाथ मजबूत करने के लिए वायसराय के नाम पर मर्सी अपील भेज दो। मतलब तुम्हारा ये जो जीवन है ये कौम के लिए है, इस पूरी भारतीय जितनी भी जातियां हैं उनके लिए है, उनका उनके लिए तुम बने हुए हो यहाँ पर। तीनों के मुंह एकाएक गंभीर हो गए। राजगुरु ने कहा, प्राणनाथ, तुमसे हमें ये उम्मीद नहीं थी। कोई और होता या कोई और यह बात कहता तो मैं धक्के मारकर उसे कमरे से बाहर निकाल देता। सुखदेव बोले, हम तुम्हें अपना सच्चा दोस्त मानते थे। प्राणनाथ, ये बात कहने की तुम हिम्मत किस तरह हुई तुम्हारी? भगत सिंह ने आँख के इशारे से अपने दोनों साथियों को चुप किया और बड़ी शांत आवाज़ में पूछा, किस तरह की मर्सी अपील तुम चाहते हो? उत्साहित होकर प्राणनाथ ने कहा, मुझे गलत मत समझो मेरे दोस्तों। हम लोग ऐसी कोई बात नहीं चाहते जिससे तुम्हारी बहादुरी को बट्टा लगे, तुम्हारी शानदार बहादुरी मिट्टी में मिल जाए। आज रात हमारी कमेटी की बैठक में ड्राफ्ट बनाया जाएगा, जो मैं कल सुबह तुम्हारे पास ले आऊँगा। ड्राफ्ट मतलब उस मर्सी अपील में क्या क्या लिखना है, ये सारी बातें तय हो जाएँगी, फिर कल मैं तुम्हारे पास ले आऊँगा। भगत सिंह ने मुस्कुराते हुए कहा, मर्सी अपील तो हम भी बना सकते हैं, मगर यार हमारे मुकदमे ने तुम्हें एक कामयाब वकील ज़रूर बना दिया। 22 मार्च 1931 को प्रातः रक्षा समिति द्वारा तैयार ड्राफ्ट लेकर प्राणनाथ पुनः जेल में पहुँचे। भगत सिंह ने हँसते हुए कहा, यार जाने भी दो, हम लोग ने तो मर्सी अपील भेज दी है, अधिक देर करना अच्छा नहीं था। मतलब उसके आने से पहले ही भगत सिंह ने मर्सी अपील भेज दी थी। अब वो क्या लिखा था उसमें? प्राणनाथ ने समझा कि भगत सिंह ने अपने स्वभाव के अनुसार मजाक किया है। भगत सिंह बोले, यार मर्सी अपील लिखना भी कोई बड़ा काम है, आखिर दया की भीख ही तो मांगनी थी। प्राणनाथ के पैरों तले जमीन खिसक गई। मतलब उसकी बातें सुनकर के वो हतप्रत रह गया, आश्चर्यचकित रह गया। उसने पूछ लिया, क्या लिखा है तुमने उस अपील में? है कोई कॉपी तुम्हारी उसके पास? भगत सिंह ने पास ही पड़ी किताब उठा ली और उसके जिल्द के साथ वाले सफ़ेद कागज़ पर पेंसिल से अंग्रेज़ी में कुछ लिखा हुआ था। वह पृष्ठ खोलकर प्राणनाथ के हाथ में देते हुए भगत सिंह ने कहा, यह है हमारी मर्सी अपील की कॉपी। प्राणनाथ मन ही मन उसे पढ़ने लगे। इस मर्सी अपील का आशय इस प्रकार था। बच्चों, उस मर्सी अपील में क्या लिखा था? हम लोग इतिहास के विद्यार्थी हैं और यह जानते हैं कि राष्ट्रों की शक्ति का चक्र सदा बदलता रहता है। भारत आज पराधीन है और आप लोग हमारे आका बने हुए हैं, पर अब हम यह भी जानते हैं कि अब बहुत वक्त तक आप हमारे मालिक नहीं बने रह सकेंगे। भारत में आज आज़ादी की जो तड़प विद्यमान है उसके हम तीनों प्रतिनिधि हैं और हम यह स्वीकार करते हैं कि हम आपकी सरकार के शत्रु हैं। इस शत्रुता पर हमें गर्व है। हम लोग आपके विरुद्ध युद्ध स्वीकार करते हैं। हम लोग आपके विरुद्ध युद्ध करते हुए गिरफ्तार हुए हैं। हमें मालूम ही है कि चंद दिनों में आप हमें फांसी पर चढ़ाने वाले हैं। वह फांसी जो हमारी इन कोठरियों से कुछ ही गजों के अंतर पर है। इस पत्र के द्वारा हम तीनों आपसे अपील करते हैं कि आप हमें फांसी पर न चढ़ाकर अंग्रेजों द्वारा बंदूक से शूट करवा दीजिए। आप जानते हैं कि युद्ध में पकड़े हुए शत्रुओं को इसी तरह शूट किया जाता है, फांसी नहीं दी जाती। हस्ताक्षर भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव। मतलब उन्होंने दया की भीख मांगने से अच्छा ये कहना समझा कि आप हमें फांसी पर चढ़ाएँ, उसमें तो फिर भी वक्त लगेगा, पर आप ऐसा करें कि आप हमें गोली से उड़ा दें, हम ये मौत ज़्यादा अच्छी मानते हैं।
पत्र समाप्त करते करते प्राणनाथ मेहता की आँखें आंसुओं से भर आई थी। मेहता एकाएक आगे बढ़े। सबसे पहले उन्होंने भगत सिंह के चरणों में अपना मस्तक झुकाया। उसके बाद राजगुरु और सुखदेव की ओर बढ़े ही थे कि दोनों दोस्त पीछे हट गए। प्राणनाथ ने शीघ्रता से उस स्थान की धूल हाथ से समेटकर अपने माथे पर लगा ली। भगत सिंह ने कहा, इस तरह नहीं दोस्त, आओ गले मिले। मतलब ये हमारे वीर सिपाही इतने बहादुर थे कि उन्हें अपनी मृत्यु से भी डर नहीं लग रहा था। ऐसे मौके पर भगत सिंह हँसी मज़ाक के मूड में थे। मेहता ने उनसे कहा, प्राण, परसों सुबह तुमसे मैंने लेनिन की जो पुस्तक मंगवाई थी उसके 324 पृष्ठ में इस समय तक पढ़ चुका हूँ। बहुत अच्छी पुस्तक है, करीब 100 सफ़े बाकी हैं। उम्मीद है कल सुबह फांसी पर झूलने से पहले इन 100 सफ़ों को भी मैं पढ़ जाऊँगा। मतलब भगत सिंह अभी भी माहौल को गमगीन नहीं होने देना चाहते थे। वे अपनी सनक में कहते गए, अभी तेरह घंटे मेरे पास बाकी हैं, आधा घंटा तुमसे गपशप चलेगी, इसके बाद ठाठ से ज़िंदगी का आखिरी खाना खाया जाएगा और अभी तो वह रात भी शुरू नहीं हुई है। पुस्तक के 324 पृष्ठों तक भगत सिंह के हाथ से लगाए गए पेंसिल के कितने ही निशान थे। समय भागा जा रहा था। इतने में साढ़े पांच बज गए। जेल के अधिकारी आज बहुत सतर्क दिखाई दे रहे थे। ठीक साढ़े पांच बजे अपने दोस्तों से आखिरी बार गले मिलकर प्राणनाथ भारी हृदय से जेल के दफ्तर तक आए। उन्होंने पाया कि सिटी मजिस्ट्रेट भी वहाँ मौजूद है। उनका माथा ठनका। उन्होंने पूछताछ की कि ये सब इस वक्त यहाँ क्यों आए हैं, पर किसी ने उनकी बात का कोई उत्तर नहीं दिया। सब और एक मनहूस सन्नाटा सा छाया हुआ था। सन्नाटा मतलब चुप्पी, एकदम सब चुप था। प्राणनाथ की बात का उत्तर न देकर जेलर ने गंभीरता से सिर्फ़ इतना ही कहा, इस वक्त आप जेल में नहीं रह सकते। शीघ्रता से प्राणनाथ को फाटक के बाहर कर दिया गया और जेल के फाटक के बाहर काफ़ी पुलिस विद्यमान थी। विद्यमान थी मतलब वहाँ पर खड़ी हुई थी। मध्य रात्रि के एक बजे एकाएक सारा लाहौर जाग उठा। गली गली में बच्चे और नौजवान यह चिल्लाते घूम रहे थे, उठो उठो, सोने वालों, उठो, भगत सिंह और उनके साथियों को फांसी हो गई है, राजगुरु जिंदाबाद, सुखदेव जिंदाबाद। कचहरी के बाहर अभी अभी उर्दू में एक छोटा सा नोटिस लगाया गया था कि शाम छह बजे भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी दे दी गई और उनके अपने अपने मजहब के अनुसार उनका दाह संस्कार भी उसी समय कर दिया गया। मतलब ये कि लोगों को बिना बताए ही असमय उन तीनों को फांसी दे दी गई। क्यों? अगर तय समय के अनुसार उन्हें फांसी दी जाती तो शायद भारत की जनता ये स्वीकार नहीं कर पाती और उन्हें छुड़ा ले जाती। इसलिए बिना बताए ही समय से पहले उन तीनों को फांसी दे दी गई। बात यह हुई कि पंजाब सरकार को ज्ञात हुआ कि 24 मार्च की प्रातः एक लाख के करीब व्यक्ति जेल के बाहर इकट्ठे होने वाले हैं। इससे उन्होंने 23 मार्च को साय ही तीनों वीरों को फांसी देने का निश्चय कर लिया। जब उन्हें फांसी के कटघरे की ओर ले जाया गया तो उनके उत्साह का अंत नहीं था। उनके नारे जेल के बाहर तक सुनाई दे रहे थे। फांसी बहुत शीघ्रता में दी गई और उसके बाद उन तीनों शहीदों के शव फिरोजपुर के पास सतलुज के किनारे जल्दी जल्दी में जलाए जा रहे थे।
की खबर फैल गई, तब लाहौर के बहुत से लोग वहाँ पहुँच गए। तीनों शहीदों के अधजले अंग प्रत्यंग एकत्र कर तीन लंबे बक्सों में तीन अर्थियाँ तैयार की गई और 24 मार्च की दोपहर को लाहौर में उनका ऐतिहासिक जुलूस निकाला गया। लेखक भी जुलूस में सम्मिलित था। साँझ को रावी के किनारे लाखों व्यक्तियों की मौजूदगी में एक चिता फिर से जलाई गई, जिसमें तीनों वीरों के शरीर खंड एक साथ रख दिए गए। भारत के इतिहास का वह अमर दिन था। बच्चों, यहाँ पर हमें शहीद भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव के अंतिम यात्रा के बारे में बताया गया है कि उनके अंतिम यात्रा किस प्रकार थी और अंतिम दिन उनका किस प्रकार से था। हमें फक्र है ऐसे हमारे शहीदों पर और शत शत नमन भी।